सभी को मेरा नमस्कार। और ये जो होगा आपका स्टैटिक जीके का पहला भाग होगा। जैसा कि मैं हमेशा करता हूँ कि पढ़ना वो है जो एग्जाम में आता है, ठीक है। स्टैटिक जीके एक बहुत बड़ा पार्ट है, मैं वही करवाऊंगा जहां से मैक्सिमम क्वेश्चंस पूछे गए। बहुत सारे टॉपिक होंगे, बहुत सारे वीडियोस, मैक्सिमम जो एग्जाम में पूछे जाते हैं वही आपको करवाया जाएगा, ठीक है। ये डे वन है, तो ध्यानपूर्वक वीडियो अंत तक देखिएगा। सबका मुझे लाइक चाहिए और सबका मुझे कमेंट चाहिए कि वीडियो ये कैसा लगा, ठीक है। तो आज ये डे वन है, चलिए स्टार्ट करते हैं। और फुल मार्क्स आपको बिहार दरोगा, देखो यहाँ बिहार दरोगा लिखा गया है, पर ऐसा कोई एग्जाम नहीं है जहाँ से, जहाँ आपको वीडियो से क्वेश्चंस देखने को नहीं मिलेंगे। विदाउट वेस्टिंग टाइम स्टार्ट करते हैं स्टैटिक जी और श्री गणेश करते हैं। देखिए चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर लेना। बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे टॉपिक्स हैं, ठीक है। ए टू जेड चीज़ हम लोग कवर करने वाले हैं। सबसे पहले जो आज हम लोग कवर करेंगे, देखिए हिंदी इंग्लिश नहीं करना है इसमें, क्योंकि जो चीज़ आपको हिंदी इंग्लिश में डिफरेंट होगा उसको मैं हिंदी में भी लिख दिया करूंगा, ठीक है। तो आप घबराइए मत, बस आप समझिए। आर्टिस्ट और रिलेटेड फील्ड, आर्टिस्ट और रिलेटेड फील्ड मतलब होता है, ठीक है, जैसे कि आपका बिरजू महाराज ये कौन सा डांस करते हैं, ठीक है, इस तरीके का क्वेश्चंस पूछे जाए। बहुत ही लिमिटेड पढ़ाऊंगा जो एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो देखिए अगर आपको पूछे कि बिरजू महाराज, बिरजू महाराज कौन सा डांस करते हैं, तो कथक करते हैं, ठीक है। शिव कुमार शर्मा, ठीक है, शिव कुमार शर्मा जो है ये कौन सा यंत्र बजाते हैं, तो ये है आपका संतूर बजाते हैं, ठीक है। इसको मैं ट्रिक से भी ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं, बट आज से हम स्टार्ट करें स्टैटिक जी के एक टॉपिक भी नहीं छोड़ेंगे जहां से क्वेश्चन पूछा जाता है, और एकदम to the cut to cut पढ़ेंगे, ठीक है। शिव कुमार शर्मा संतूर बजाते हैं, ठीक है। राजा रवि वर्मा, आपने बहुत बार इनका इवन मूवी भी था इनके ऊपर, तो ये पेंटर है राजा रवि वर्मा, ठीक है। अमृता शेरगिल, ठीक है, अमृता शेरगिल क्या है, तो ये भी एक पेंटर है, ठीक है। जैमिनी रॉय, जैमिनी रॉय, इसका PDF आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, जहां भी जब भी टाइम फ्री मिले रिवीजन करना है, ठीक है। जैमिनी रॉय क्या आती है ये भी पूछा गया, ये है पेंटर। देखो सब क्वेश्चंस यहाँ इंपॉर्टेंट है, तो मैं मुझे बार बार ये बोलना ना पड़े कि ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अल्लाह रखा बहुत बार पूछा गया, ये तबला बजाते हैं, ठीक है। लियोनार्डो दा विंची बहुत बार अगेन ये पेंटर है, ठीक है। पेबेलो पिकासो बहुत बार पेंटर है ये। अंजलि एल मेनन ये क्या है, तो ये भी पेंटर है। उमा शर्मा ये भी क्या है, कथक है। आगे चलते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है यामिनी कृष्णामूर्ति, तो ये भरतनाट्यम करती है। पूछ लिया जाएगा कि यामिनी कृष्णामूर्ति किस आ, मतलब डांस से बिलोंग करती है, तो आपको याद रखना है भरतनाट्यम, ठीक है। उस्ताद अलाउद्दीन खान ये किससे, तो ये आपका सरोद से। मास्टरो अमजद अली खान, ठीक है, ये किससे बिलोंग करती है, तो ये भी है आपका सरोद से। एन राजम ये वायलन बजाते हैं। और देखो बहुत ही ऐसे बहुत सारे हैं, बट वही दे रहा हूं जो बार बार पूछा जाता है। अगर आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते हो तो पता चल जाएगा आपको। हरिचंद चौरसिया, ठीक है, हरिप्रसाद चौरसिया फ्लूट बजाते हैं, मतलब बांसुरी बजाते हैं, ठीक है।
अविनाथ ठाकुर, तो ये भी पेंटर है, याद रखना। जाकिर हुसैन के बारे में सबको पता है, ये तबला बजाते हैं। शंभू महाराज बहुत बार पूछा गया, कथक से बिलोंग करते हैं, ठीक है। हेमा मालिनी बहुत बार पूछा गया, याद रखना, पूछेगा कथकली भारतनाट्यम कौन सा डांस करती है हेमा मालिनी, तो याद रखिएगा हेमा मालिनी का दीवाना पूरा भारत है, तो ये है आपका भारतनाट्यम। एक चीज हमेशा याद रखना, चीजों को निमोनिक से करना है, एक बार मैं चीजों को सबको आपको करवा देता हूँ, उसके बाद मैं इसको निमोनिक से भी करवाऊंगा, ठीक है। इसके इसीलिए आप लोग जल्दी से एक बार लाइक कर दिए। उसके बाद है सोनल मानसिंह, तो ओडिसी और रुक्मिणी देवी, ठीक है, तो ये किससे करते हैं, तो ये भी भारतनाट्यम से, ठीक है। तो रुक्मिणी देवी और आपका हेमा मालिनी दोनों भारतनाट्यम डांस करती है। अब हम लोग जंप करेंगे, देखो वही पढ़ा रहा हूँ जो एग्जाम में आपको पूछा जाए, बार बार मैं इसलिए बोलता हूँ क्योंकि देखो पढ़ने के लिए बहुत चीज़ है, दिमाग में वही रखना है जो कम से कम एग्जाम जब आए तो उस चीज़ को आप ईजिली कर लो। अब देखो बुक एंड ऑथर, बहुत सारे बुक हैं, दो कंडीशन होता है बुक पढ़ने, एक आप पढ़ोगे जो आपका करंट का लास्ट एक साल में हुआ है, और कुछ ऐसे बुक है जो हमेशा पूछे जाते हैं, जैसे कि देखो playing it my way Sachin Tendulkar, origin of species Charles Darwin, pride and prejudice Jane Austen, इस पे इवन मूवी भी बना हुआ है, ठीक है, प्राइड एंड 1984 जॉर्ज ऑरवेल, ठीक है, रोमांसिंग विथ लाइफ बहुत बार पूछा गया है, Devanand, the state of the nation again बहुत इंपॉर्टेंट नरीमन, ठीक है, Fali S Nariman, two lives the golden gate, याद रखना ये दो बुक है, ठीक है, two lives the golden gate ये विक्रम सेठ, ठीक है, और इनके द्वारा एक और बुक लिखा गया है द सुटेबल बॉय और सुटेबल गर्ल, ये दो बुक है, दोनों विक्रम सेठ के द्वारा लिखा गया है, द गोल्डन गेट और टू लाइफ्स भी। Harry Potter most important book J K Rowling, इनका एक नया बुक अभी आया है बहुत फेमस है, इकाबॉक, ठीक है, तो याद रखना इकाबॉक भी इन्होंने ही लिखा है। एम्प्लॉयमेंट इंटरेस्ट एंड मनी आपको पता है ये बुक बहुत ही फेमस है इकोनॉमिक्स में, तो जे एम कीन्स, किसने लिखा है, जे एम कीन्स। गीत गोविंद पता होगा आपको, जयदेव, और फ्रीडम फ्रॉम फियर ये है आपका ऑंग सैन सुई। देखिए जब आपको PDF मिल जाएगा आपको क्या करना है, रिवीजन करते रहना है जब भी आपको टाइम मिले, ठीक है। विटनेस द नाइट बहुत इंपॉर्टेंट है, किशोर देसाई, ठीक है, Kishore Desai. The future of India Bimal Jalan, ठीक है, ये पहले हमारे आरबीआई के गवर्नर भी रह चुके हैं, अभी इन्होंने एक रिसेंट बुक भी लिखा है, उसके बारे में भी हम आगे बात करते हैं। The future of India Bimal Jalan. Midnight children the anchorets of Florence, ये बहुत है, इसके साथ एक और याद लो सैटेनिक वर्स। अब ये देखो हिंदी इंग्लिश नहीं होगा, ये इंग्लिश में ही लिखा गया बुक, नाम भी सब इंग्लिश में ही है, ठीक है, सैटेनिक वर्स, ठीक है, तो याद रखना midnight children the anchorets of Florence और सैटेनिक वर्स ये सलमान रुश्दी ने लिखा है। लज्जा याद रखना तस्लीमा नसरीन ने लिखा है। लाइफ डिवाइन श्री अरविंदो घोष ने लिखा है, ठीक है। रीडिस्कवर डिस्कवरी ऑफ इंडिया बोले तो अब जवाहरलाल नेहरू, रीडिस्कवरी ऑफ इंडिया बोले तो मेघानाथ देसाई, ठीक है। ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत एग्जाम में पूछा गया, स्टीफन हॉकिंग, इनका डेथ हो चुका है अब, ठीक है। माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ पता है आपको, हिंद स्वराज ये दोनों किसने लिखा है, तो ये महात्मा गांधी जी ने लिखा है। गॉड ऑफ स्मॉल थिंग जिनके लिए इनको मैन बुकर अवार्ड भी मिला था, ठीक है, 1997 में।
आई थिंक, हाँ 1997 में मिला था। ऐसे हम आगे भी कवर करेंगे। तो मैन बुकर मिला था, ये थी आपकी Arundhati Roy, the God of small thing. Inheritance of loss Kiran Desai, ठीक है। रोड एहेड अगेन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये लिखा है आपका बिल गेट्स ने लिखा है, ठीक है, तो याद रखिएगा Bill Gates. Essay on Gita again, ये सब, ये जितनी भी एग्जाम, ये अगर कोई आ, घटना चक्र पढ़ रहा है उसका एक स्पेशल जब देखोगे मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ोगे तो उसमें पूरा का पूरा एक चैप्टर दिया हुआ है जिसमें कि पूरा सिर्फ लेखक और उनके नाम है। इस वहां से मैक्सिमम क्वेश्चन आपको अगर ये पढ़ लेते हो तो वो भी बन जाएगा यूपीपीसीएस वाले क्वेश्चन जितने। एसे ऑन गीता ये भी वहां दिया हुआ है, अरविंद घोष ने लिखा है essay on Gita. Unknown Indian autobiography Nirad C Chaudhuri, ठीक है। उसके बाद beyond the lines between the lines India after Nehru, ठीक है, जजमेंट, ये किसने लिखा है? कुलदीप नायर ने लिखा है। इंडिका सबको पता है, मेगस्थनीज ने लिखा है। A thing of beauty is a joy for ever किसने लिखा है? जॉन कीट्स ने लिखा है, ठीक है। No full stop in India super important question ये भी मार्क टूले ने लिखा है, ठीक है। कुरुक्षेत्र टू कारगिल ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कुलदीप सिंह, ठीक है। आंसर एंड क्वेश्चन विकास स्वरूप, इन्होंने और एक और लिखा है स्लम डॉग मिलीनियर, ठीक है, दोनों एक जैसे ही कुछ बुक है। तो क्वेश्चन एंड आंसर किसने लिखा है? Vikas Swaroop. Don't love we are police किसने लिखा है? Lal Bora, Vishen Lal Bora. Zest for life Emile Zola. Buddha Charit आप सबको पता है अश्वा घोष ने लिखा है, ठीक है। इसके बाद दस कुमार चरितम किसने लिखा है? दंदिन ने लिखा है। मृच्छकटिकम बहुत बार पूछा गया है, शूद्रक ने लिखा है। प्रेम वाटिका बहुत बार पूछा गया है, रसगान, याद रखना प्रेम वाटिका रसगान ने लिखा है, ठीक है, कंफ्यूज मत होना। मुद्रा रक्षा विशाखा दत्ता ये आपको पता होगा। हुमायूं नामा ये भी पता होगा। गुलबदन बेगम, हर्ष चरित्र कादम्बरी बहुत बार पूछा गया है, बाण भट्टा ने लिखा, ठीक है, हर्ष चरित्र और का, कादम्बरी। उसके बाद अकबरनामा अबू फजल ने लिखा, ठीक है। अब ये याद रखना, ठीक है, अनामिका, ठीक है, ये शायद आप गलत कर सकते हो, अनामिका एंड परिमल, ठीक है, ये किसने लिखा है? तो सूर्यकांत त्रिपाठी ने लिखा है, ठीक है। और शाहनामा, ठीक है, ये भी बहुत बार पूछा गया शाहनामा। देखो टाइपिंग में थोड़ा मिस्टेक हो सकता है नाम में, बट जो मैं बोल रहा हूँ वो सही होगा एकदम, ठीक है। शाहनामा फिरदौसी ने लिखा है, ठीक है। उसके बाद विनय पत्रिका और रामचरितमानस, याद रखना विनय पत्रिका और रामचरित, विनय पत्रिका एंड रामचरितमानस। पत्रिका पढ़ रहे थे कौन? तुलसीदास, रामचरितमानस, तो विनय पत्रिका। और ये Satyaprakash super super duper important, Satya Dayanand Saraswati बहुत बार पूछा गया, ठीक है। दास कैपिटल, ठीक है, दास कैपिटल ये भी बहुत बार पूछा गया, ठीक है, दास कैपिटल। और कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो किसने लिखा है? तो कार्ल मार्क्स ने लिखा है, ठीक है। हार्ट ऑफ इंडिया अगेन ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब जो यहाँ है वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, पर जो दो तीन में बार बार इसलिए बोलते हैं ना क्योंकि बहुत बार पूछा गया। मार्क टोले, गुलामगिरी, ज्योतिबा फुले आपको पता है, अब ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मालगुडी डेज, ना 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 ना, जितने नाइन्टीज़ के किड है, मतलब जो नाइनटी, नाइनटीन नाइनटी के बाद जो जन्म लिए उन्होंने देखा होगा ये मालगुडी डेज, ठीक है। Swami and his friend, guide, bachelor of arts, R K Narayan, ठीक है। एंड आई थिंक हम लोग को थैंक यू बोलना चाहिए, ठीक है, इन्होंने इतना अच्छा अच्छा सीरियल बनाया था, हमारा बचपन का लाइफ बहुत ही अच्छा गया, ठीक है। तो मालगुडी डेज हम लोग देखते थे। The last man in the tower, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि जो अरविंद एडिगा है इनको मैन बुकर मिला था अवार्ड, ठीक है, कौन सा बुक के लिए? तो व्हाइट टाइगर के लिए। The last man in the tower and white tiger किसने लिखा है? तो अरविंद एडिग ने लिखा है, ठीक है। बस PDF मिलेगा, देखते रहना है, बार बार देखना है, सौ, सौ से सौ कुछ मैंने इसमें बस लिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वेल्थ नेशन एडम स्मिथ, जो अच्छे से प्रिपेयर कर रहे हैं उनको आइडिया होगा कि मैं क्या पढ़ा रहा हूँ। स्लम डॉग मिलियनेयर मैंने बोला, विकास स्वरूप, गोल्डन गेट विक्रम सेठ, ऊपर भी हम लोग ने विक्रम सेठ का पढ़ा, टू लाइफ्स पढ़ा, ठीक है, ऊपर पढ़ा Vikram Seth, golden gate. Is Paris burning, तो क्या है? लेपियर, ठीक है। आनंदमन बीसी घोष, ठीक है, मतलब बंकिम चंद्र घोष या बंकिम चंद्र चटर्जी। प्रेम पक्षीस और सेवा सदन, रंगभूमि और गबन एंड गोदान, सबको पता है मुंशी प्रेमचंद, ठीक है। The sell out Paul Beatty, Indian unrest बहुत बार पूछा गया है, वैलेंटीना सेरेलो, इन्होंने ही बोला था बाल गंगाधर तिलक को फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट, जिनको बोला था शांति के, अशांति के दूत, इन्होंने ही बोला था बाल गंगाधर तिलक को। माई ट्रूथ, ये क्या आपका किसने लिखा है? इंदिरा गांधी ने। याद रखना इंदिरा गांधी ने कौन सा बुक लिखा है? माई ट्रूथ। इंडिया डिवाइडेड बहुत बार पूछा गया है, राजेंद्र प्रसाद, एक भी आप छोड़ नहीं सकते हो यहाँ से। India for Indians super important, Chittaranjan Das, ठीक है। भारत दुर्दशा, ये भी बहुत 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 इंपॉर्टेंट, ठीक है। ये हिंदी के एग्जाम में भी पूछ लिया जाता है, नॉर्मली भी पूछ लिया जाता है, ठीक है, क्योंकि हरिश्चंद्र पे है, पूरा एक हिंदी का काली इन पे बेस्ड है, ठीक है। तो भारत दुर्दशा, भारतेंदु हरिश्चंद्र, ठीक है। पॉलिटिक्स किसने लिखा है? तो अरस्तु, आपको पता है अरस्तु पॉलिटिक्स में बहुत ही फेमस थे। War and peace super important, Tolstoy, ठीक है, जिनसे महात्मा गांधी जी भी बहुत ही इंस्पायर्ड थे। यहाँ का सब book important, ignite mind, inspiring thought, ठीक है, India 2020 and wings of fire, ignite minds, inspiring thought, India 2020, wings of fire, Abdul Kalam, ठीक है। कुली किसने लिखा है? मुल्क राज आनंद ने लिखा है, अगेन ये बोला हो चुका है, कार्ल मार्क्स ने लिखा है, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो कार्ल मार्क्स, ठीक है। दास कैपिटल, रिपब्लिक प्लेटो, याद रखना किसने लिखा है, आप यहाँ गलती करोगे, ठीक है। तो यह है रिपब्लिक किसने लिखा है? प्लेटो ने लिखा है। विदाउट फियर द फेवर, ठीक है, संजीवा रेड्डी, ठीक है, किसने लिखा है? Without fear the favour Sanjiva Reddy. My presidential year Venkat Raman, ठीक है। उसके बाद मेघदूत, कुमार संभव, रघुवंशम एंड ऋतु संभार, आप सबको पता होगा, ये लिखा है कालिदास ने, जो कि चंद्रगुप्त विक्रमादित्य द्वितीय के शासनकाल में थे। जोनासिक पार्क किसने लिखा है? तो Michael Crichton. One day wonders Sunil Gavaskar, इनका और भी बुक्स है, हम लोग आगे देखेंगे, ठीक है, मतलब किसी और वीडियो में देखेंगे। One day wonders Sunil Gavaskar. City of joy, ठीक है, किसने लिखा है? लेपियर ने लिखा है, ठीक है। अरेबियन नाइट ये किसने लिखा है? रिचार्ड बॉर्डर ने लिखा है। थ्री मस्कीटर्स बहुत बार पूछा गया है, अलेक्जेंडर, इसमें मूवी भी बना हुआ है, ठीक है, Alexander Dumas.
पिकविक पेपर, ठीक है, तो चार्ल्स डिकेंस, चार्ल्स डिकेंस के जितने भी बुक है बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। Paradise Lost, John Milton, Oliver Twist, Charles Dickens, ज्यादा नहीं है, हंड्रेड प्लस होगा, बस आप उतना याद कर लो आपका लाइफ बन जाएगा, ठीक है। विंस्टन चर्चिल, ठीक है, Gathering Storm, Divine Comedy, Dante, ठीक है। मैन कैम्प बहुत इंपॉर्टेंट है, हिटलर ने लिखा है, ठीक है। गुलिवियर ट्रेवल आपको पता होगा, गुलिवियर ट्रेवल, ठीक है, एक बड़ा सा आदमी जब नाव पे जाता है तो एक ऐसे देश में पहुंच जाता है जब वहाँ वो सबसे लिलीपुट होता है, और एक बार ऐसे जगह पहुंच जाता है जब वहाँ सबसे बड़ा होता है, वही है इसी बुक पे Gulliver Travel, Jonathan Swift, a Tale of the Two Cities, Charles Dickens, Charles Dickens के जितने भी हैं सब बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रयाग प्रास्ती किसने लिखा है, पर एग्जैक्टली ये बुक नहीं है, अभिलेख है, तो हरिसेन ने लिखा है, ठीक है, जो समुद्रगुप्त के दरबार में था। रत्नावली प्रियदर्शिका बहुत बार पूछा गया, एंशिएंट बुक है ये, हर्षवर्धन, ठीक है। अमुक्ता माल्याद बहुत बार पूछा गया है, ठीक है, कृष्णदेव आर्य ने लिखा है। Good Earth, Pearl S Buck, the Merchant of Venice, अब यहाँ से जितना भी बहुत इंपॉर्टेंट क्योंकि विलियम शेक्सपियर के हैं, ठीक है। The Merchant of Venice, Hamlet, ठीक है, King Lear, Comedy of Error, Othello, the Tempest, ये है William Shakespeare. What Went Wrong, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, Kiran Bedi. Unto the Last, John Ruskin, the White Castle, Pamuk और Straight from the Heart, Kapil Dev, ठीक है। कुछ बुक्स और आपको मैं बस बता देता हूँ, उसके बाद आपका बुक्स का जो टेंशन है बस इसको पढ़ लेना और बार बार पढ़ लेना, काम खत्म। द अनफॉरगेटेबल मेमोरी, मेमोरी से ममता, ठीक है, ममता बनर्जी। अष्ट अध्याय आपने पढ़ा होगा, देखो इसमें बहुत सारे बुक तो ऐसे जो आपने ऑलरेडी पढ़ रखा होगा, जैसे कि एंशिएंट इंडिया वाला जितना है। एन एरा ऑफ डार्कनेस बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि इस बार इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड दिया गया इंग्लिश में और इसी बुक के लिए दिया गया, ठीक है, Shashi Tharoor. An Era of Darkness, ठीक है, देखिए एन एरिया है, ठीक है, एन एरा है यहाँ, तो An Area of Darkness, Magic Seeds, House of Mister Biswas, ये सब किसके द्वारा, V S Naipaul, super important question. Gitanjali, ठीक है, Gardener, Kabuliwala, Hungarian Stone, Post Office, Gora भी पूछा गया है, ठीक है, गौरा एंड चित्रा, ठीक है, ये सब जो लिखा गया है रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा। सब चीज वो मैं कलेक्ट कर दिया हूं आपको यहाँ जो एग्जाम में पूछा गया है, चाहे रविन्द्रनाथ टैगोर से जो भी पूछा गया। Hindu view of life and idealist view of life, Radha Krishna, ठीक है। The Algebra of Infinite Justice, Arundhati Roy, ठीक है, यही अरुंधति रॉय जो स्मॉल ऑफ गॉड थिंग लिखी है। An Autobiography, Glimpse of World History and Discovery of India, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, जवाहरलाल नेहरू। जंगल बुक सबने देखा है, किसने लिखा है, रुडियार्ड किपलिंग, फिर से मेरे साथ बोलो रुडियार्ड किपलिंग। नृत्य शास्त्र, ये भी आपका एंशिएंट बुक है, मतलब जो प्राचीन भारत का बुक है, ये किसने लिखा है, तो भरत मुनि ने। Panchatantra Vishnu Sharma. The Satanic Verse मैंने ऊपर बताया था, सलमान रुश्दी, ठीक है। और India wins freedom Abul Abul Kalam Azad, ये भी बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। इतना आपका बस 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 इतना आप कर लो और करंट वाला करके जाना आपका हो जाएगा। अब बोलोगे सर कैसे होगा, कुछ नहीं करना है। देखो आप ना दो तीन दिन पे ना और अपने पास क्या रखो, PDF रखो। जब भी आप ट्रेवल करते हो, कहीं भी जाते हो, टाइम है आपके पास, खोलो और देखो, ठीक है। चलो अब हम लोग देखते हैं कुछ डांस फॉर्म। सबसे पहले आप याद रखना जो हमारा क्लासिकल डांस, ठीक है, इंडिया में कितना क्लासिकल डांस है अगर आपको पूछा जाए तो क्या बोलोगे, आठ क्लासिकल डांस है। कौन सा कौन सा बोलोगे, ठीक है, तो एक है भरतनाट्यम जो कि केरला का है, मोहिनीअट्टम जो कि सॉरी भरतनाट्यम जो कि हेमा मालिनी भी करती है, पूरे भारत को दीवाना बना के रखी है, ठीक है। तो भरतनाट्यम, ठीक है, तमिलनाडु का है, मोहिनीअट्टम जो कि केरला का है, और कथकली जो कि आपका केरला का है। तो मोहिनीअट्टम और कथकली आपका केरला का ही है, ठीक है। कथक उड़ीसा का है, ओडिसी उड़ीसा का है, कुचिपुड़ी, ठीक है, कचरा जमा हो गया, क्या हो गया, आंधा आंधी आने, सब मैंने ट्रिक से करवाया आपको कोर्स में, ठीक है, जो कोर्स वाले देख रहे होंगे। कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, मणिपुर का है मणिपुरी, और सतरिया बहुत बार पूछा गया ये सतरिया, सतरिया, ठीक है, असम। देखो तो ये टोटल अगर आपको पूछे कि भारत में कितने क्लासिकल डांस है तो बोलोगे आठ क्लासिकल डांस है, मैंने वो चीज आपको बता दी। अब कुछ कुछ पॉइंट याद रखो कि सतरिया जो है किसके द्वारा फाउंड किया गया था, मतलब किसके द्वारा ये, ये डांस बनाया गया था, तो ये आपका शंकर देव, ठीक है। वही कथकली पूछा जाता है किसके द्वारा, तो गोपीनाथ। और एक चीज याद रखना, ये जो तिलना, ठीक है, ये एक वर्ड है, ये किस आ, मतलब डांस से रिलेटेड है, तो याद रखना भरतनाट्यम डांस से तिलना वर्ड जो है रिलेटेड है, ठीक है। तो ये था आपका क्लासिकल डांस। अब कुछ देखते हैं जो रेगुलरली एग्जाम में पूछा जाता है। सौरा नौटंकी रासलीला, ठीक है, सौरा नौटंकी रासलीला जो है आपका यूपी का है, ठीक है। गरबा याद रखना ये आपका गुजरात का है, ठीक है। सुई सेना, मैंने आपको सुई सेना कराया, सुई सेना नो, सुई सेना घूमर, ये सब मैंने आपको करवाया, ठीक है। तो सुई सेना किसका है, आपका राजस्थान का है। यक्षगान कहाँ का है, कर्नाटका का है। अब ये शायद आपको नया लग सकता है, कारगम, ठीक है, तो कारगम कहाँ का है आपका, तो ये तमिलनाडु का है, ठीक है। उसके बाद बिहू आप सबको पता है असम का है। तबला चौगली, ठीक है, तबला चौगली कहाँ का है, तो ये भी है आपका असम का है। जठान कहाँ का है, तो वेस्ट बंगाल का है। चोंग कहाँ का है, तो ये नागालैंड का है, ठीक है। रॉफ याद रखना, रॉफ जो है आपका, और चाकरी, ठीक है, ये कहाँ का है, तो ये जम्मू एंड कश्मीर का है। घूमर मैंने बता दिया, ये राजस्थान का है, ठीक है। और धमला, ठीक है, धमला धमाल करती है कहाँ की, छोड़िया हरियाणा की, तो धमाल कहाँ का है, हरियाणा। अब इसी तरीके से आपको याद करना होगा, चाहे आपका बुक वाला हो, चाहे हर चीज़ आप रट नहीं सकते, बट ये है कि बार बार आपको रिवीजन करना पड़ेगा, ठीक है। तो धमाल और लड़ जो है ये कहाँ का है, ये लड़ती है वहाँ की लड़कियाँ, ठीक है। कालियट्टम, कालियट्टम कहाँ का है, केरला का है। लवानी एंड पवरी, ठीक है, लवानी आपको पता है लोनल, लोनल वाला से इसको कनेक्ट कर लो जो कि महाराष्ट्र है, ठीक है, तो इस तरीके से आप कनेक्ट कर सकते हो। लवनी और पावरी कहाँ का है, तो महाराष्ट्र का। लायन एंड पीकॉक डांस कहाँ का है, तो अरुणाचल का। और टाइगर डांस कहाँ का है, तो यह आपका उड़ीसा का जो है टाइगर डांस है, ठीक है।
उसके बाद अब हम लोग देखने वाले हैं आपका ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। ऑर्गेनाइजेशन कि, कि कौन से ऑर्गेनाइजेशन का कहाँ आपका हेडक्वार्टर, इसका मैं इंग्लिश में भी दे दिया, सॉरी हिंदी में दे दिया हूँ, ठीक है। मेहनत मैंने पूरा कर दिया, अब आपको मेहनत करना है। देखिए पहले मैं इंग्लिश में बता देता हूँ, हिंदी वाले फिर से आप देख लेना। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस, ठीक है, ये कहाँ है तो बेंगलुरु में है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस। ये बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है कि वन ऑफ द टॉप रहता है हमेशा रैंकिंग में जब यूनिवर्सिटी का निकलता है। सेंट्रल, सेंट्रल पोटैटो रिसर्च, ठीक है, आलू शिमला, ठीक है। National institute of mental and neuro science Bangalore, ठीक है। National tuberculosis institute Bangalore, film television Indian institute Pune, Indian survey department Dehradun, central botanical research institute Lucknow, ठीक है, high altitude research laboratory Gulmarg, ठीक है। देहरादून में बहुत सारा है, ठीक है, जैसे कि आपको पेट्रोलियम का मिल जाएगा रिसर्च, ठीक है, उसके बाद फॉरेस्ट का मिल जाएगा, वो सब आप आगे देखोगे, ठीक है। इंडियन पेट्रोलियम इंस्टीट्यूट देखिए यहाँ मिल गया देहरादून, ठीक है। उसके बाद आपका centre pharmaceutical research, pharmaceutical research drug या ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट भी बोले तो लखनऊ। डेयरी का है, dairy research, Indian dairy research तो करनाल हरियाणा में। आर्यभट्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट नैनीताल में, ठीक है, कहाँ है आपका नैनीताल में। ब्रेन रिसर्च इंस्टीट्यूट मानेसर पूछा गया है, मानेसर हरियाणा। उसके बाद सेंट्रल जूट टेक्नोलॉजी रिसर्च तो ये है आपका कोलकाता। इंडियन आर्कियोलॉजिकल सर्वे ये है आपका कोलकाता में। अब यहाँ देखना क्या है, इंडियन शुगर ब्रीडिंग रिसर्च बोले, ठीक है, इंडियन अगर इंडियन शुगर ब्रीडिंग रिसर्च बोले तो ये है आपका कोयम्बटूर में, ठीक है, यह ब्रीडिंग लिखा हुआ है, ठीक है। वही अगर इंडियन शुगर रिसर्च बोले तो ये है आपका लखनऊ, क्योंकि लखनऊ में सबसे ज़्यादा, मतलब यूपी में सबसे ज़्यादा क्या होता है आपका, सबसे ज़्यादा आपका शुगर केन होता है। इंडियन राइस बहुत बार पूछा गया तो कटक में है इसका रिसर्च इंस्टीट्यूट, ठीक है। अब यहाँ दो चीज समझो, अगर इंडियन शुगर रिसर्च बोले तो ये लखनऊ में, और नेशनल शुगर रिसर्च बोले तो ये है आपका कानपुर में। Indian ecology and environment institute Delhi में है, Indian institute of management Delhi में। देखिए एक बार आप अपना ना ध्यान केंद्रित करके देखिए, ये चीज़ों को मैं ट्रिक से भी करवा चुका हूँ, ठीक है, और जो भी बचे हैं हर एक टॉपिक को मैं ट्रिक से करवाऊँ, बट आपके पास PDF होना चाहिए ताकि आप चीज़ों को रिवाइजन करते रहो और आपको एक बहुत प्लस पॉइंट इससे मिल जाएगा, ठीक है। Central road research institute Delhi में है, Indian agriculture research institute new Delhi में है, ठीक है, न्यू दिल्ली में है। उसके बाद प्लाज्मा रिसर्च इंस्टीट्यूट गांधीनगर में है, नेशनल डिजाइन इंस्टीट्यूट अहमदाबाद में है, ठीक है। सेंट्रल लेदर, अगेन याद रखना लेदर का चप्पल, ठीक है, चप्पल से चेन्नई, तो central leather research institute Chennai में है, ठीक है। उसके बाद नेशनल इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग रिसर्च, ये भी पूछा गया है, याद रखना, ठीक है। तो नेशनल इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग रिसर्च ये नागपुर में है। नेशनल केमिकल लेबोरेटरी बोले तो पुणे में है, ठीक है, क्योंकि आपको क्या चाहिए, केमिकल जो चाहिए वो प्योर वाला चाहिए, ठीक है। तो ये पुणे में रिसर्च इंस्टीट्यूट, आप इसको इग्नोर कीजिए। National institute of rural development, अब ये याद रखना national institute of rural development कहाँ है, तो हैदराबाद है, ठीक है। हद हो गया यार, आदमी रूरल एरिया में रह रखे, अब वो कहाँ जाना चाहता है, अर्बन एरिया में जाना चाहता है, ठीक है। रूरल मतलब होता है गाँव वाला इलाका, ठीक है। तो national institute of rural development Hyderabad. उसके बाद central building research institute Roorkee में है, याद रखना सुपर इंपॉर्टेंट, ठीक है। सेंट्रल एरिड जोन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, arid zone research institute Jodhpur, ठीक है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं नेशनल पुलिस एकेडमी का है, तो हैदराबाद में, ठीक है। विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर का है, आपको सबको पता है, त्रिवेंद्रम केरला में है। कॉफी रिसर्च इंस्टीट्यूट बहुत बार पूछा गया है, चिकमंगलुरु में है, ठीक है, चिकमंगलुरु में है रिसर्च सेंटर कॉफी का। Central food technology and research, again food, मसूर का दाल खाएंगे ना, फूड ही है वो, तो मैसूर में है। Indian institute of chemical technology, ठीक है, केमिकल टेक्नोलॉजी का है, तो ये आपका हैदराबाद। और एक और केमिकल आपने पहले पढ़ा वो पुणे में, ठीक है। इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च दिल्ली में है। National institute of nutrition Hyderabad में। हद है यार, आजकल कोई न्यूट्रिशन वाला फूड ही नहीं खाता है, ठीक है। <laughs> Netaji Subhash national sport institute, ठीक है, ये भी याद रखना है, पटियाला में है नेताजी सुभाष नेशनल स्पोर्ट इंस्टीट्यूशन, ठीक है। स्कूल ऑफ आर्टिलरी कहाँ है, देवली महाराष्ट्र में। Rajasthan atomic power centre Rajasthan में क्या है, तो रावत भाटा राजस्थान में, ठीक है। नेशनल रेल म्यूजियम अगेन बहुत बार पूछा गया है, तो ये दिल्ली में है, ठीक है। सेंट्रल टेबोको ये भी बहुत बार पूछा गया है, राजमुंद्री आंध्र प्रदेश में। सेंट्रल पल्सेस रिसर्च इंस्टीट्यूट का है, तो ये है आपका कानपुर में है। उसके बाद इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन आपको पता है इसरो का है, तो बेंगलोर में है, ठीक है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें तो तारापुर, तारापुर एटॉमिक, तो ये कहाँ है, देखो इसमें सिर्फ ये नहीं है कि सिर्फ रिसर्च सेंटर, अनुसंधान केंद्र है, एटॉमिक पावर प्लांट, ठीक है, कुछ स्पोर्ट्स, वो सब मैंने डाल दिया जो रेगुलरली पूछा गया। तो अब आप क्या करोगे, ये हिंदी में इंग्लिश में था, आप हिंदी वाला एक बार एक नज़र से स्क्रीनशॉट इसको ले लीजिए, ठीक है, शांति से, शांतिपूर्वक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ले लिया, आगे चले, फिर एक इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसी चीज़ का फिर हिंदी में मैंने दे दिया, ठीक है। अब इसका भी ले लीजिए और इसका भी ले लीजिए, ठीक है। तो ये था आपका पूरा का पूरा रिसर्च सेंटर खत्म। अब हम लोग बात करते हैं कुछ इन्वेंशन का। हमेशा पूछा, इस बार भी ये जो आपका ई एस आई हुआ है उसमें पूछा हुआ था वोटिंग मशीन के बारे में, ठीक है, कि किसने इन्वेंट किया था, हनीफ ने किया था। चलो अब देखो बाईसाइकिल टायर का, ठीक है, ये किसने किया है, तो डनलप ने किया। देखो चीज़ों को कनेक्ट करो। अब टायर क्या, टायर में हवा देते हैं क्या होता है, तो फूल जाता है डनलप की तरह। डनलप होता है ना, डनलप जो आप बेड के नीचे डालते हो, ठीक है। तो बाईसाइकिल टायर डनलप। बैटरी का किसने किया, तो वोल्टा। बाईसाइकिल मैक मिलन ने किया है। मोबाइल मार्टिन कूपर ने किया है। लेजर मैनन ने किया, ठीक है। लेजर लाइट एम्पलीफिकेशन, लेजर जो मारते हो, लेजर का फुल फॉर्म भी पता होना चाहिए, लाइट एम्पलीफिकेशन एंड रेंजिंग, तो लेजर मैनन ने किया। मशीन गन किसने किया है? तो जेम्स पकले ने किया, ठीक है। और थर्मोमीटर बहुत बार पूछा गया, याद रखना थर्मोमीटर गैलीलियो ने। हेलीकॉप्टर और एरोप्लेन में डिफरेंस, अगर एरोप्लेन बोले तो राइट ब्रदर्स और हेलीकॉप्टर बोले तो प्रिक बैट, ठीक है। बैटरी चाहिए, बैटरी चाहिए, बैटरी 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 से बैटरी, बैटरी क्यों चाहिए? छोटा वाला हेलीकॉप्टर उड़ाने के लिए, तो प्रिक बैटरी, ठीक है। डीजल का डिस्कवर किसने किया? तो रुडोल्फ ने। एसी का किसने किया? हेबेल कंपनी का आपके पास ये भी, तो हेबेल कैरियर। चीज़ों को मैं पूरा का पूरा याद कर पाऊंगा आपको फिर से ट्रिक के माध्यम से, ठीक है। जब भी जैसे ही कोर्स एंड होगा उसके बाद मैं करवाता हूँ आप लोगों को, ठीक है, ताकि और अच्छे से आप चीज़ों को दिमाग में रख पाओ। फैन को किसने किया? तो व्हीलर ने किया है। फ्रिज को हैरिसन ने किया और स्कूटर को आपको याद रखना है ग्रेवली ब्रेडसो ने किया है, ठीक है। उसके बाद आगे हम लोग चलें, जनरेटर का फराडे ने किया है, कैलकुलेटर पास्कल ने किया है, क्लोरोफॉर्म सिम्पसन, ठीक है, सिम्पसन मेनली था इसमें, उसके बाद जेम्स हैरिसन भी है। टेलीविजन बेयर्ड ने किया है, ठीक है, लॉगन बेयर्ड इनका पूरा नाम था। टेलीग्राफ मार्कोनी किया है, टेलीफोन ग्राम बेल ने किया है, टेलीस्कोप गैलीलियो ने किया है। ट्रांजिस्टर याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ट्रांजिस्टर का ही जमाना चल रहा है, आपका मोबाइल वोबाइल सब उसी से बना हुआ है, ठीक है। तो ट्रांजिस्टर विलियम शॉकले ने किया है, डायनामो फराडे ने किया है, ठीक है। पेंसिलिन किसने किया है? फ्लेमिंग ने, क्या से? फंगस से निकाला था, कवक से बनाया था इसने सबसे पहले, ठीक है, जो कि एक एंटीबायोटिक है। एटॉमिक बॉम्ब किसने किया? तो ओटो हान, याद रखना डबल टी होगा, ओटो हान बहुत इंपॉर्टेंट है, एटॉमिक बॉम्ब ओटो हान, ठीक है। Radio activity Henri Becquerel, radio किसने बनाया? मार्कोनी ने। रेडियम मैडम क्यूरी, देखो रेडियो एक्टिव बोले बोले तो हेनरी बेकरल और रेडियम बोले तो madam Curie. Blood circulation William Harvey. Steam engine आपका किसने किया है? तो स्टीम इंजन जो आपका किया आपका जेम्स वाट ने किया है, ठीक है। उसके बाद देखो गन पाउडर भी बहुत बार पूछा गया, तो याद रखना रोज बेकन ने किया है, ठीक है। आपका जो प्रिंटिंग मशीन होता है, प्रिंट मेकिंग यहाँ लगा, प्रिंटिंग मशीन जो होता है ये भी बहुत बार पूछा गया, गुटेनबर्ग ने किया। एरोप्लेन मैंने बता दिया, राइट ब्रदर ने किया। एक्सरे रोंटिजन, ठीक है, आर ओ ई टी होगा, ठीक है, R O E T N Roentgen, ठीक है, रोंटिजन ने किया था एक्सरे। हाइड्रोजन बहुत बार पूछा गया, कैवेंडिश ने किया था हाइड्रोजन का, ठीक है, याद रखिए। इलेक्ट्रॉन जे जे थॉम्सन ने किया है, न्यूट्रॉन जेम्स चाडविक ने किया है। और अगर आपको प्रोटॉन पूछ ले तो देखो प्रोटॉन यहाँ दिया गोल्डस्टीन, अगर गोल्डस्टीन नहीं है, ठीक है, तो याद रखना वहां दिया होगा आपका रदरफोर्ड, ठीक है। बैरोमीटर बहुत बार पूछा गया है, आपका टोर्सले ने किया है। प्रोटॉन गोल्डस्टीन ने किया है। डायनामाइट ऊपर हमने पढ़ा एटॉम बॉम्ब ओटो हान ने किया था, डायनामाइट अल्फ्रेड नोबेल, और इनके ही याद में आपको क्या दिया जाता है? नोबेल अवार्ड दिया जाता है। माइक्रोस्कोप जॉनसन ने किया, मोटर टेस्ला ने, पीएच स्केल किसने किया है? तो सोरेनसन ने। ऑक्सीजन का डिस्कवर किसने किया? यहाँ हमने पढ़ा हाइड्रोजन, कैवेंडिश, ऑक्सीजन प्रिस्ले। एक एक जो एग्जाम में पूछा गया वही बता रहा हूँ, ठीक है। ग्रामोफोन एडिसन ने किया है, याद रखिएगा ग्रामोफोन। टेलीस्कोप किसने किया? गैलीलियो ने किया। लोगारिथम, लॉग पढ़ते हैं ना उसका, तो जॉन नेपियर ने किया। और न्यूक्लियस, कौन सा न्यूक्लियस? जो आपका सेल का जो न्यूक्लियस, आप एटम पढ़ते हो ना, एटम में जो न्यूक्लियस आपने पढ़ा होगा उसका डिस्कवर रदरफोर्ड ने किया है, ठीक है। अब हम लोग कुछ पढ़ेंगे नेशनल पार्क, ठीक है। नेशनल पार्क हम लोग पढ़ेंगे जो कि हम लोग ने ऑलरेडी बहुत बार पढ़ रखा है। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, ठीक है, जो कि सबसे पहला नेशनल पार्क था जिसको हेली नेशनल पार्क भी बोला जाता है, वो उत्तराखंड में। बांधवगढ़ नेशनल पार्क मध्य प्रदेश, काजीरंगा असम, नमपदा याद रखना, नमपदा के साथ एक और याद रखना मोलिंग, मोलिंग और फिर मुरलेन में कंफ्यूज मत होना। मुरलेन जो है आपका मिजोरम में है, ठीक है, M U R L E N. और जो आपका नमपदा जो है वो मोलिंग, नमपदा नेशनल पार्क और मोलिंग नेशनल पार्क जो है आपका अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। तो ये हो गया आपका मोलिंग और नमपदा बोलेगा तो Arunachal Pradesh. Dachigam national park Jammu and Kashmir, Gir national park Gujarat, जो कि एशियाटिक लायन के लिए फेमस है, ठीक है। कंचनजंगा आपको पता है सिक्किम में है। चलो जल्दी से बताओ, मैंने आपको करवाया है जितने भी मेरे कोर्स में, जल्दी से नीचे कमेंट करोगे आप लोग कि सिक्किम का, ठीक है, राजकीय पशु क्या है, क्योंकि ये पूछा गया था, ठीक है, दरोगा में ही पूछा गया था सिक्किम का राजकीय पशु। Madhav national park Madhya Pradesh, Keibul Lamjao park, ठीक है, केबुल लेमजू पार्क, ये तैरता हुआ पार्क है, कहाँ है आपका? मणिपुर में है। नगरहोल और बांदीपुर साथ में याद रखोगे, नगर में बैंड बाजा बता बजा रहा है, क्यों? क्योंकि नाटक होने वाला है, तो कर्नाटका, ठीक है। तो नगरहोल नेशनल पार्क या बांदीपुर नेशनल पार्क, ये दोनों का है तो कर्नाटका में। पेरियार नेशनल पार्क केरल में है। सरिस्का नेशनल पार्क आपका राजस्थान में, और अन्नामलाई नेशनल पार्क जो है आपका, देखो अन्नामलाई, ये जो मलाई वाला है ना, ध्यान से समझना कि पूछ क्या रही है, यहाँ अन्नामलाई पूछा हुआ है, ठीक है। तो अन्नामलाई जो है आपका तमिलनाडु में है। उसके बाद ब्लैक बक नेशनल पार्क का है तो गुजरात में है, ठीक है। आज तक जितने भी सब पूछेंगे वो सब मैंने डाल दिया, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा। तो ब्लैक बक नेशनल पार्क है तो गुजरात में। केलोदियो नेशनल पार्क ये भी बहुत बार पूछा गया, राजस्थान में। हेमिस नेशनल पार्क अब ये लद्दाख में हो गया है, ठीक है, पहले जम्मू कश्मीर में इसको बोल सकते थे, अब ये लद्दाख में हो गया है। रणथंभौर नेशनल पार्क अगेन ये राजस्थान में है। सिंपली पार भितरकनिका भी याद रख लो, सिंपली साल के साथ भितरकनिका, ठीक है, ये भी आप याद रख लो, तो ये उड़ीसा में है। सुंदरबन नेशनल पार्क आप सबको पता है वेस्ट बंगाल में। दुधवा नेशनल पार्क उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। साइलेंट वैली केरला में है, पेरियार और silent valley. Kanha national park Madhya Pradesh में। ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क, ठीक है, ये कहाँ आपका हिमाचल में है। राजाजी नेशनल पार्क उत्तराखंड बहुत बार पूछा गया। मोलिंग मैंने बोला तो ऊपर, मोलिंग, मोलिंग नेशनल पार्क है Arunachal Pradesh. Panna national park Hira and Panna कहाँ है? मध्य प्रदेश में। पलामू टाइगर रिजर्व झारखंड में है, ठीक है। नागार्जुना वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये कहाँ है आपका? तो आंध्र प्रदेश में, ठीक है।
कहाँ है आपका नागर नागार्जुन सागर? तो ये आपका आंध्र प्रदेश में। अब ये याद रखना मोलेम है यहाँ, ठीक है, इस टाइप के आप चीज मिस करोगे आप, ठीक है। तो जो मोलेम नेशनल पार्क जो कहा है तो ये है आपका गोवा में है। अगेन नोकरेक, नोकरेक नेशनल पार्क का है तो ये आपका मेघालय में, और संजय गांधी नेशनल पार्क का है तो ये है आपका महाराष्ट्र में है, ठीक है। इसके बाद Salim Ali national park Jammu and Kashmir, ठीक है। चंदोली नेशनल पार्क महाराष्ट्र में है, ठीक है। गोगामल, अब याद रखना गोगामल आपने नहीं पढ़ा होगा, गोगामल नेशनल पार्क महाराष्ट्र में है, ठीक है। गूंगा का एक्टिंग अच्छा करता था इसलिए चल गया वो महाराष्ट्र। तदोबा, ठीक है, नेशनल पार्क तदोबा एक आपका न्यूक्लियर पावर प्लांट भी है, ठीक है। तो तदोबा नेशनल पार्क का है आपका, तो ये महाराष्ट्र में। कंगेर वैली, ये लोग बहुत मिस्टेक करते हैं, ठीक है, कंगाल हो गया है, ठीक है, कंगाल हो गया, छत्तीस ठू गाड़ी खरीद लिया, एकदम छत्तीस गो गाड़ी खरीद लिया, तो कंगेर वैली नेशनल पार्क छत्तीसगढ़ है। मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपका मानस, देखो असम में बहुत सारे हैं, ठीक है, मानस हो गया, काजीरंगा हो गया, नमेरी हो गया, ठीक है, ये सब याद रखिएगा। भरतपुर बर्ड सेंचुरी राजस्थान में, सुल्तानपुर बर्ड सेंचुरी हरियाणा में, ठीक है। पंचमेटी बायोस्फीयर रिजर्व मध्य प्रदेश में है, और कुगटी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी क्या है तो आपका हिमाचल में है, ठीक है। हजार, अब ये नहीं पढ़ा होगा आपने, याद रखना, कुगटी कूद गया कहाँ से, हिमालय से कूद गया। और हजारीबाग सेंचुरी कहाँ है तो झारखंड में है। गांधी सागर कहाँ है तो ये आपका मध्य प्रदेश में। और वेंट, आपने ये भी नहीं पढ़ा होगा तो वेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ है तो ये है आपका केरल में, ठीक है। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं जो पूछा गया। आपको पता होना चाहिए कि एक ही तैरता हुआ हमारा राष्ट्रीय उद्यान है, नेशनल पार्क, जिसको बोलते हैं केबुल लेमजू नेशनल पार्क, एक फ्लोटिंग नेशनल पार्क है जो आपका मणिपुर में, ठीक है। याद रखना कि एक साइबेरियन क्रेन बर्ड, ठीक है, ये क्या है, फॉरेनर बर्ड है, कहाँ आते हैं तो आपका भरतपुर, ठीक है, भरतपुर बर्ड सेंचुरी मैंने अभी बताया कहाँ है तो राजस्थान में, तो वो वहाँ क्या आते हैं तो साइबेरियन क्रेन, ठीक है, ये बत्तख का एक, बत्तख बोल रहा हूँ, एक स्वान का प्रजाति है। काजीरंगा क्यों फेमस है जो आसाम में है तो वन हॉर्न राइनो के लिए फेमस है, ठीक है। नगरहोल नेशनल पार्क ऑल्सो किस नाम से जाना जाता है तो राजीव गांधी नेशनल पार्क से जाना जाता है, ठीक है। और सुंदरबन जो आपने नेशनल पार्क पढ़ा वो क्यों फेमस है तो मैंग्रोव ट्री के लिए फेमस है, ठीक है, ये चीज आप याद रखना। और एक चीज याद रखना, जो ऐसे पौधे जो आपका सेलिन वाटर में, सेलिन मतलब होता है लवण, ठीक है, लेवन लवण वाले जो मिट्टी होती है उसमें जो पैदा होते हैं उसको क्या बोला जाता है तो हेलोफाइटा, ठीक है। Periyar national park is famous for, याद रखना ये भी पूछा गया बहुत बार, एलिफेंट के लिए फेमस है। पेरियार का है तो आपका केरल में। कान्हा नेशनल पार्क, ठीक है, the author of Jungle Book, ठीक है, Rudyard Kipling is inspired to write the book, ठीक है। तो जो रुडियार्ड किपलिंग है जिन्होंने बुक लिखा है जंगल बुक, ये कौन से आ, मतलब आ, राष्ट्रीय उद्यान से इंस्पायर्ड होकर लिखे थे? जंगल बुक किसने लिखा है? रुडियार्ड किपलिंग, मैंने ऊपर बताया, तो कौन से राष्ट्रीय उद्यान से? तो ये कान्हा नेशनल पार्क जो कि आपका मध्य प्रदेश में। Red panda is found in Mouling national park. Mouling national park कहाँ है आपका? तो मैंने अभी ऊपर बताया था मोलिंग कहाँ है आपका, तो ये है आपका अरुणाचल प्रदेश। और मुरलेन बोले तो वो कहाँ है आपका? मिजोरम में, M U R E L, Murlen. Nilgiri biosphere, याद बहुत बार पूछा गया कि सबसे पहला बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा था, ठीक है, तो याद रखना 1986 में सबसे पहले कौन बना था, तो है आपका नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व। देखो अगर कुछ वर्ड समझ में नहीं आएगा किसी इंग्लिश वा, हिंदी वाले को तो समझो उस चीज़ को, ठीक है, ये आपके लिए बेनिफिट करेगा, बाकी कहीं भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। फर्स्ट नेशनल पार्क, पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा था, तो जिम कॉर्बेट 1936 में, इसको ऑल्सो हेली नेशनल पार्क बोला जाता है, ठीक है, समझ में आया। अब इंपॉर्टेंट हेडक्वार्टर्स हम लोग देखेंगे कुछ जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हेडक्वार्टर है, ठीक है, इसको मैंने फिर से हिंदी में भी बना दिया आपके लिए, ठीक है। पहले आप हेडक्वार्टर हम लोग देख लेते हैं। और देखो जहां जहां डेट लिखा हुआ है ना वो भी इंपॉर्टेंट है। तो यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन न्यूयॉर्क में है, ठीक है। International court of justice Hague में है, याद रखना 1945 में बना था और 24 अक्टूबर को इसलिए हम लोग यूएनओ डे मनाते हैं, ठीक है। यूएनओ मतलब समझ रहे हो, इसको मैंने हिंदी में कहा संयुक्त राष्ट्र, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र डे कब मनाते हैं हम लोग, तो 24 अक्टूबर को यूएनओ डे मनाते हैं। कब स्थापना हुआ, 1945, हेडक्वार्टर कहाँ है, तो न्यूयॉर्क में। International court of justice Hague में है, ठीक है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में 15 जज बैठते हैं, वो भी हम लोग बात करेंगे जब हम लोग यूएनओ के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो हेग में है, नेदरलैंड में। United Nation human right council कहाँ है इसका, तो जेनेवा में है। आईएलओ, ठीक है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन जेनेवा में है, 1999 में फॉर्मेशन हुआ था। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जेनेवा में है, 1948 में डब्ल्यू एच ओ फॉर्म हुआ। वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन का है, ये भी जेनेवा में है। रेड क्रॉस जो कि हम लोग 8 मई को मनाते हैं रेड क्रॉस डे, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो जेनेवा में 1863 में ये फॉर्म हुआ। Universal postal union Bern Switzerland में, ठीक है। वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो मैड्रिड में है। और इंटरनेशनल सिविल एविएशन मॉन्ट्रियल में है। United Nation food and agriculture FAO को बोला जाता है जिसको, ठीक है, इसका कहाँ है हेडक्वार्टर, तो रोम इटली में है। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आईएमएफ सबको पता होगा, वाशिंगटन डीसी में है। वर्ल्ड बैंक का कहाँ है, तो वाशिंगटन डीसी में है। यूनेस्को का कहाँ है, तो पेरिस में है। International atomic energy agency Vienna में है। वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन, जितना मैंने बस दे दिया उतना याद कर लो आप बस, ठीक है, जिनेवा में है। उसके बाद इसको आप और इसको आप कट करो तो जरूरी नहीं है। यूरोपियन यूनियन का याद रखना ब्रुसेल में, बेल्जियम में, ठीक है। उसके बाद नाटो बहुत इंपॉर्टेंट है, नाटो सुपर इंपॉर्टेंट, इसका ईयर भी याद रखना, ठीक है। तो ब्रुसेल बेल्जियम में है 1949। एडीबी, ठीक है, एशियन डेवलपमेंट बैंक, इसका क्या है, मनीला में है। और ये कब फॉर्म हुआ एशियन डेवलपमेंट बैंक, तो 1966 में हुआ एशियन डेवलपमेंट बैंक। एशियान, ठीक है, जकार्ता में है इसका हेडक्वार्टर, और जो कि इंडोनेशिया है, कब बना, 1967 में, बहुत बार पूछा गया। सार्क काठमांडू में कब बना, इसको मैंने याद भी करवाया था कि डेट कैसे, सार्क है, सार्क क्या पड़ गया, पीछे पड़ गया, तो 85, ठीक है, इस तरीके से। तो सार्क का क्या, काठमांडू 1985। अरब लीग हटा दो, नहीं चाहिए, ठीक है। ओपेक, ओपेक जो है आपका ऑर्गेनाइजेशन ऑफ, इसका फुल फॉर्म भी याद रखना, organisation of petrol petrol export country, इसका क्या है, तो वीना में 1960 में, 60 साल का वर्ष होता है तो क्या बोलता है, अब तू पैक हो गया, अपना पैक कर और जा यहाँ से, आपका रिटायरमेंट आ गया। एमनेस्टी इंटरनेशनल बहुत बार पूछा गया ये, ठीक है।
जेन ये आपका लंदन में, याद रखना क्या है, ये बहुत बार पूछा गया, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा इसको। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो कि 1995 में हुआ है ये फॉर्मेशन, ये कहा है आपका जेनेवा में, WTO। Non aligned movement ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें जवाहरलाल नेहरू भी थे जब ये फॉर्म हुआ था, ठीक है। तो ये क्या है आपका काठमांडू में 1961 में हुआ है। FIFA federation of international football association, इसका कहा है जूरिक स्विट्जरलैंड में 1904 में हुआ था। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, ठीक है, तो ये क्या है आपका जर्मनी में। एक चीज बताता हूँ, अगर कोई चीज याद नहीं हो रहा है हमेशा चीज को ट्राई करो। देखो जैसे कि ट्रांसपेरेंसी, अगर ट्रांसपेरेंसी नहीं होगी तो क्या हो जाएगा, जर्म आपको मिलेगा नहीं। जर्म हमें क्या करना है, हर चीज से हटा देना कीटाणु। और वो कब होगा, जब हमें ट्रांसपेरेंट हर चीज सही से देखा। ट्रांसपेरेंट मतलब क्या होता है, जो आर पार आप देख पाओ। तो transparency international Germany. Interpol France Lyon में, ठीक है, इंटरपोल भी इंपॉर्टेंट। आईसीसी सबको पता होगा दुबई में कब बना था, 1909 में। GATT general agreement on trade and tariff Geneva, याद रखना गैट का भी कहाँ है आपका जेनेवा में। और यूनिसेफ का कहाँ है, तो ये आपका न्यूयॉर्क में है, ठीक है। तो इतना आप एटलीस्ट याद करो, ठीक है। उसके बाद आप ये देख लो <clears throat> हिंदी वाले लोग, इसको प्लीज़ आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर इसको भी ले लीजिए, फिर इसको भी ले लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग अवार्ड्स पढ़ेंगे, ठीक है, नेक्स्ट हम लोग अवार्ड्स पढ़ेंगे, कल पढ़ेंगे। देखो मेहनत मैं पूरा कर रहा हूँ, ठीक है। PDF के लिए आप Telegram ज्वाइन कर लेना, और स्पेशली जो आपको व्हाट्सएप का लिंक दिया होगा आप उस पर PDF, जैसे देखिए व्हाट्सएप लिंक वहाँ दिया होगा, ठीक है, व्हाट्सएप का जो लिंक होगा दिया होगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप क्लिक करना और मुझे लिखना वहाँ PDF, ठीक है, जैसे आप व्हाट्सएप में आ जाओगे तो। और एक चीज़, तभी आपको ये PDF मिल पाएगा जब आप मुझे अपना नंबर मेरा सेव कर लोगे, तभी जब मैं सेंड करूँगा तब तक ये पहुँच पाएगा। ये कुछ टेक्नोलॉजी बेस्ड है, छोड़ो उसको, बस अपना मेरा नंबर लेके आप सेव कर लेना, ठीक है। इसके बाद प्रोवाइड कर देंगे। अब देखो पढ़ा तो मैं रहा हूँ, बट आपको हर दिन ये चीज़ पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, तभी आपको याद होगा। सो धन्यवाद, कैसा लगा प्लीज़ बताइएगा। जय हिंद।